हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का informate education में। सो गाइस, मेरा नाम है Rohit Prajapati and today we are going to discuss about BPCL. BPCL means Bharat petroleum corporation limited. इस organisation के बारे में बात करेंगे। देखिए, ये है हमारे इंडिया की महारत्ना organisation में से एक, ठीक है। इससे पहले हमने कई सारी जो महारत्ना organisation है हमारी, उनके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस बना रखी हैं, काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी है। अगर आप देखना चाहते हो तो भाई प्लेलिस्ट वाले एरिया में जाओ, वहाँ पे महारत्ना के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पे सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, ठीक है, आप आसानी से वहाँ देख सकते हैं। फिलहाल बात करते हैं इस organisation के बारे में। देखो, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उसके, उसके टाइम, उस टाइम पे भी काफ़ी सारी इससे पहले प्राइवेट कंपनीज थी, बहुत सारी रिफाइनरीज होती थी जो प्राइवेट होती थी, है ना, और काफ़ी सारी इंटरनेशनल लेवल की भी कंपनियां हुआ करती थी। लेकिन धीरे धीरे इंडिया में क्या किया गया कि नेशनलाइज, नेशनलाइज करा गया कंपनीज़ को। जो भी प्राइवेट कंपनीज थी बहुत सारी जो रिफाइनरीज वगैरह या petroleum रिलेटेड थी, काफ़ी सारी organisation को नेशनलाइज किया गया। धीरे धीरे करते करते जो 24 जनवरी 1976 आया है, उस टाइम जो इससे पहले मतलब BPCL से पहले एक, इसी organisation का नाम था पहले भारत रिफाइनरीज लिमिटेड, इसको ही पहले कहा जाता था भारत रिफाइनरीज लिमिटेड, ठीक है। इसने एक्वायर किया था, कंप्लीट ओनरशिप ली थी किसकी, Burma Shell interest in India, ठीक है। इसकी पूरी की पूरी कंप्लीट ओनरशिप ले ली। ये बर्मा सेल पहले काफ़ी सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह जो भी गवर्नमेंट वगैरह के जरिए मतलब मिल के बनी हुई थी, ठीक है। तो उसकी पूरी पूरी ओनरशिप ले ली किसने, भारत रिफाइनरीज लिमिटेड ने, ठीक है। बाद में इसका नाम बदल करके कर दिया गया Bharat refineries limited was later named as Bharat petroleum corporation limited. समझ गए बात। अब तो इससे पहले ना इसको नाम इस नाम से जाना जाता था, भारत रिफाइनरीज लिमिटेड के नाम से, ठीक है गाइस। और एक चीज़ और, including the largest refineries and nation wide marketing organisation, सबको रिफाइनरी को कब्जा मतलब सबको इसके अंडर लेके नाम बदल के रख दिया गया BPCL, मतलब Bharat petroleum corporation limited. ये आपको समझ आ गई एक थोड़ा बेसिक सा ओवरव्यू कि हाँ सिस्टम की शुरुआत हुआ कहाँ से था, ठीक है। तो इसकी स्थापना ऐसे नहीं हुई थी, ये कई सारी ऑर्गेनाइजेशन को मिला मिला के नेशनलाइज कर कर के फिर बनाया गया भारत रिफाइनरीज लिमिटेड। उसके बाद इसका नाम रख दिया गया BPCL, मतलब Bharat petroleum corporation limited. अब बात समझ आ गई। तो ये जो है organisation जो गाइज, ये आता है ministry of petroleum and natural gas के अंडर में, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। तो ये organisation भी गवर्नमेंट है, मेजोरिटी जो इसके शेयर्स हैं वो गवर्नमेंट के पास है, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई, महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। सो वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। It operates two large refineries of the country located in Kochi and Mumbai. दो इंडिया की जो बहुत बड़ी रिफाइनरीज हैं उनको ये ऑपरेट करती है, एक कोची में है, एक मुंबई में है, ठीक है। तो काफ़ी रिफाइनरी का ही काम है, मतलब जो क्रूड ऑयल होता है, क्रूड ऑयल निकाला जाता है, उसके बाद उसे डायरेक्ट यूज़ थोड़ा ना किया जाता। क्रूड ऑयल मतलब कच्चा तेल जो होता है उसको डायरेक्ट यूज़ तो नहीं किया जाता, उसको रिफाइन करना पड़ता है अलग अलग petroleum प्रोडक्ट के तौर पे यूज़ करने के लिए। तो रिफाइन कहाँ होता है, वो रिफाइनरीज में होता है। तो ये रिफाइनरीज चलाते हैं, ठीक है। आपने कई जगह इनके पेट्रोल पंप भी वगैरह भी देखे होंगे, ठीक है। It is India's second largest, है ना, oil company, second largest oil company आप कह सकते हैं इसे, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट ऑयल कंपनी है। And ranked three hundred ninth on the Fortune list of world's biggest corporations of 2020, ठीक है। तो 309वीं पोजीशन मिली थी 2020 की लिस्ट में, Fortune list of world's biggest corporation की लिस्ट में, ठीक है। Also ranked at 792 positions in Forbes global 2000 list, ठीक है। पूरे के पूरे वर्ल्ड में फॉर्ब्स की लिस्ट जारी होती है जिसमें वो काफ़ी बड़ी बड़ी organisation को इंक्लूड करते हैं, जो कि 2021 की लिस्ट में रिसेंट जो इस साल की लिस्ट आई है उसमें इसको मिला है सात सौ बानवे नंबर का पोजीशन, ठीक है जो गाइस। और इसके जो डायरेक्टर कह लो या फिर चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं, डायरेक्टर ऑफ एचआर भी हैं ये साथ साथ, इनका नाम है श्री के पद्मकर, ठीक है। तो इनका नाम ये है श्री के पद्मकर, है ना। और जो इसके प्रोडक्ट्स हैं, मतलब अब आपको ये तो जानना होगा ना कि भाई ये organisation आपको तो समझ आ गया कि रिफाइनरी करती है, मैंने बताया, लेकिन किस किस टाइप के प्रोडक्ट बनाती हैं। तो देखो पेट्रोल हो गया, petroleum वगैरह, ठीक है, natural gas, LNG, lubricant. Lubricant आपको मतलब जैसे ग्रीस वगैरह जो यूज़ होते हैं ना, ठीक है, इंजन ऑयल में, इंजन में इंजन ऑयल वगैरह डलता है, वहाँ पे लुब्रिकेंट डाले जाते हैं ताकि वो इंजन अच्छे से रिफाइन होकर चलता रहे, है ना। और पेट्रोकेमिकल्स, तो ये टाइप के जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो ये organisation रिफाइन करके बनाती है, ठीक है, और अलग अलग एरियाज़ में सेल करती है। तो आप काफ़ी, आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। और जो इसके अंडर कई सारी organisation आती हैं जो कि इसके ज़रिए ही, इन ऑर्गेनाइजेशंस के ज़रिए ये बहुत सारे काम करते हैं, सिर्फ देश में ही नहीं विदेशों में भी। तो ये सब्सिडरीज़ हैं कोई कुछ इनकी जो है भारत ओमान रिफाइनरी लिमिटेड, ठीक है, तो नाम से आप समझ सकते हैं ओमान, तो मतलब ये ओमान से रिलेटेड है, ओमान कंट्री है एक, ठीक है। भारत पेट्रो रिसोर्सेज लिमिटेड, ठीक है, Bharat gas resources limited, Bharat renewable energy limited. Renewable energy मतलब समझ सकते हो आप, जैसे देखो धीरे धीरे पेट्रोल की कमी तो होने वाली है पूरी दुनिया में, ठीक है। सिर्फ पेट्रोल पे रिलायबल रह के, मतलब सिर्फ पेट्रोल पे रह के हम लोगों को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। बहुत सारा जो इंडिया का पैसा है वो क्रूड ऑयल ख़रीदने में ही चला जाता है। तो धीरे धीरे क्या करने की ज़रूरत है, जो रिन्यूएबल एनर्जीज़ होती हैं, जैसे सोलर प्लांट हो गए, सोलर से, सोलर से एनर्जी बनाना, विंड से एनर्जी बनाना, ठीक है, वाटर से एनर्जी बनाना, इलेक्ट्रिसिटी की तरफ जाना, ये सारी चीज़ों पे ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये काम किसके जरिए करवाती है ये organisation? ये करवाती है भारत रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड के जरिए। तो ये कुछ इसकी सब्सिडरीज हैं अलग अलग। सो गाइज आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा इस organisation के बारे में कि organisation काम कैसे करती है, ठीक है। तो ये सारी इसकी जो मैं बेसिक आपके बारे में आपको बताना चाहता था। ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस को देखने के लिए आप चाहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।